Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise ex.11.4 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। The adjoining figure represents a rectangular lawn with a circular flower bed in the middle. ये साथ में आप फिगर देख रहे हैं, ये एक रेक्टेंगुलर लॉन है, इसकी लेंथ 10 मीटर है और ब्रेड्थ 5 मीटर है। इसके सेंटर में एक 2 मीटर का गोल फ्लावर बेड है, सर्कुलर फ्लावर बेड है। फाइंड, आपको निकालनी है ये चार चीजें। नंबर 1 से शुरू करते हैं, the area of the whole land, यानी पूरी जमीन का एरिया। अब ये जो पूरी जमीन है ये एक रेक्टेंगुलर शेप की है, तो हम इसमें रेक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला लगा देंगे। तो area of whole land is equal to length into breadth. Length इसकी 10 मीटर दे रखी है और ब्रेड्थ इसकी दे रखी है 5 मीटर। तो 10 फाइव ज़ार हो गया है 50 और मीटर इंटू मीटर, मीटर का स्क्वायर। सेकेंड पार्ट देखिए, the area of the flower bed, ये जो फूलों की क्यारी है इसका एरिया निकालना है। अब ये क्यारी सर्कुलर शेप की है तो इसमें सर्कल का फॉर्मूला लग जाएगा। तो area of flower bed is equal to area of circle और उसका फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे पाई की जगह आप कुछ भी ले सकते हो, ट्वेंटी टू बाई सेवन भी ले सकते हो और 3.14 भी ले सकते हो। मैं 3.14 ले लेता हूँ, उससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। तो 3.14 इंटू रेडियस क्यारी का 2 मीटर है तो into 2 metre into 2 metre multiply कर लेते हैं। तो टू टू ज़ार हो गया है फोर, फोर को 3.14 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 3.14 को 4 से मल्टीप्लाई किया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन का सिक्स और ये वन, फोर वन ज़ा फोर, ये फाइव, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, पॉइंट के बाद यहाँ 2 नंबर है तो पीछे से 2 नंबर छोड़ के पॉइंट लगाना है। तो ये हो जाएगा 12.56 और मीटर इंटू मीटर, मीटर का स्क्वायर। एरिया में हमेशा यूनिट के ऊपर स्क्वायर लगता है। थर्ड पार्ट देखिए, the area of the lawn excluding the area of the flower bed. Excluding का मतलब है उसे हटा के, इस लॉन का एरिया आपको निकालना है लेकिन इस फ्लावर बेड को हटा के निकालना है, यानी फ्लावर बेड से अलग इस लॉन का एरिया कितना है। तो वो हम रेक्टेंगल के एरिया में से सर्कल का एरिया माइनस कर देंगे तो ये बाहर बाहर का जो पार्ट है ना ये हमें पता चल जाएगा। तो area of lawn excluding flower bed ये हो जाएगा एरिया ऑफ लॉन, लॉन से मेरा मतलब यहाँ पे पूरा लॉन है, minus area of flower bed.
पूरे लॉन के एरिया में से फ्लावर बेड का एरिया माइनस कर देंगे। पूरे लॉन का एरिया हमने ऊपर निकाल चुके हैं हम, वो है 50 मीटर स्क्वायर। और फ्लावर बेड का एरिया भी हम ऊपर निकाल चुके हैं, ये है 12.56 मीटर स्क्वायर। इन्हें सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो सब्ट्रैक्ट इन्हें करेंगे तो 50 में से माइनस करना है 12.56। डेसिमल का आप ध्यान रखें कि डेसिमल आप कहाँ लगाएंगे, यहाँ 50 के बाद डेसिमल लगेगा और डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखा जाता है, तो 2 यहाँ, 1 यहाँ, 5 और 6 पॉइंट के बाद। तो 0 0 0 यहाँ पे कैरी होकर 10 आ जाएगा, 10 में से 6 गया तो 4, यहाँ 9 बचेगा, 9 में से 5 गया तो 4, और यहाँ भी 9 बचेगा, 9 में से 2 गया तो 7, और यहाँ पे 4 बच जाएगा, 4 में से 1 गया तो 3, और पॉइंट के नीचे पॉइंट, तो 37.44, 37.44 मीटर स्क्वायर। तो अगर पूरे लॉन में से इस फूल की क्यारी को हटा दें तो जो बाकी का जो पार्ट है ना, जो लॉन के अंदर है और क्यारी से बाहर है, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये इसका एरिया है। फोर्थ में कहा है सर्कमफ्रेंस ऑफ फ्लावर बेड, इस फूल की क्यारी का ये सर्कमफ्रेंस निकालना है, यानी बाउंड्री की लेंथ निकालनी है। अब ये क्यारी सर्कल की शेप की है तो इसमें circumference of circle का फॉर्मूला लग जाएगा। तो सर्कमफ्रेंस ऑफ फ्लावर बेड ये हो जाएगा 2 पाई आर, ये फॉर्मूला होता है। वैल्यू भर लेते हैं, 2 का 2, पाई की जगह मैं 3.14 लेके चल रहा हूँ इस क्वेश्चन में, 3.14, और रेडियस दे रखा है 2 मीटर। सॉल्व कर लेते हैं, टू टू ज़ार फोर, फोर को 3.14 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं ऊपर ये वैल्यू, तो ये 12.56 आ जाएगी, 12.56, और ये मीटर आएगा सिर्फ क्योंकि ये सर्कमफ्रेंस है तो सर्कमफ्रेंस सिर्फ लेंथ होती है, लेंथ में सिर्फ एक ही यूनिट आती है। याद रखने की यही बात होती है कि एरिया के अंदर यूनिट के ऊपर स्क्वायर लगता है क्योंकि वहां दो यूनिट्स का मल्टीप्लिकेशन होता है, लेकिन सर्कमफ्रेंस सिर्फ एक लेंथ होती है और लेंथ में एक ही यूनिट यहाँ मल्टीप्लाई होती है, तो आंसर में भी एक ही यूनिट लगती है। चारों पार्ट हो गए, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।